एक ब्लंडर हो गया इसका, यहाँ तक तो मैंने रिकॉर्ड ही नहीं किया। Today is a total mess up. चलो ठीक है, कोई बात नहीं। अ, तो मैं, अगर आप इसको वापस देखोगे तो यहाँ से वो चालू होगा, तो मैं एक बार थोड़ा सा जल्दी से रिपीट कर देता हूँ, जिससे अगर आप जब वापस देखोगे तो, अ, आपको समझ में आ जाएगा। तो वी टॉक्ड अबाउट ecosystem, कि कौन-कौन से ecosystem की definition के बारे में जाना हम लोगों ने, और क्या ecosystem आता है आपके सामने जो ये वो है। और दूसरा हम लोगों ने, अ, ecosystem के जो है क्लासी-, classification के बारे में पढ़ा, एक्वाटिक ecosystem सिस्टम है ये, एंड terrestrial ecosystem. ओके, तो ये terrestrial ecosystem जो लैंड, लैंड बेस्ड ecosystem होते हैं, और ये जो है वाटर बेस्ड ecosystem होते हैं, terrestrial and aquatic. Okay, then comes fresh water ecosystems and marine water, marine water ecosystem. इसमें कौन कौन से आते हैं? एक्वाफेयर्स एंड स्प्रिंग्स, ये दिख रहे हैं आपको स्प्रिंग्स जो, आ, निकलते हैं ना, springs, streams and rivers, ponds and lakes, ये सारे फ्रेश वाटर ecosystem के पार्ट है। तो क्वेश्चन कैसा पूछा जा सकता है कि which of the following are part of fresh water ecosystem. आपको ये तीन दे देंगे और उसके बाद में आपको यहाँ पर वेटलैंड्स दे देंगे, ठीक है। तो आपको क्या इसमें से पूछ लेंगे which of the following are not fresh water ecosystem, तो आपको ध्यान रहना चाहिए कि these are fresh water ecosystems and this one is marine ecosystem. तो याद रह जाएगा। वैसे ऐसे क्वेश्चन आते नहीं है, बट कुछ भी पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर, तो we should be ready for everything. फिर आते हैं वेटलैंड्स। एस्चुरीज क्या होती हैं? एस्चुरीज एग्जैक्टली जहां पर फ्रेश वाटर और जो सॉल्टी वाटर, जो ओशन वाटर जब मिलता है एक दूसरे से, आपको दिख रहा है ये, ये सारा जो है रिवर वाटर और ये ओशन के साथ में मिल रहा है यहाँ पर। तो ये जो, आ, मिलने वाली जो जगह होती है तो वहां पर इस तरह के पॉकेट्स बन जाते हैं, अलग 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 दिख रहे हैं। तो ये जो पॉकेट्स है, ये, आ, ये जो एरिया है, ये जो कैचमेंट एरिया है ये वाला, इसको एस्चुरीज कहते हैं। आगे हम लोग आराम से डिटेल में इसको जानेंगे। हम्म? फिर आते हैं ओशियंस एंड वेरियस गल्फ्स, ये भी मेराइन ecosystem का पार्ट है। ओके, तो ये एकदम नॉर्मल है, कोई खास बात नहीं है, इसको ज़्यादा इतना, आ, स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है कि कैसे याद होगा, इसको रटना है नहीं। We should know about various ecosystems की ये तो फ्रेश वाटर में आते हैं और मेराइन ecosystem है वो, आ, जो है मेराइन वाले में आते हैं।
मैराइन ecosystem एग्जैक्टली है क्या? Marine ecosystem provides essential services जैसे कि nutrient cycling, water filtration and climate regulation which support human wellbeing and economic activities. Okay, marine ecosystem क्या होते हैं? जो कि न्यूट्रिएंट की जो साइकिल है उसको आ, है असेशन, जैसे उसको क्या करते हैं, मेराइन ecosystem ऐसे ecosystem होते हैं जो कि असेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। असेंशियल सर्विस की असेंशियल सर्विसेज क्या होती है ओशन के अंदर? न्यूट्रिएंट्स रिसाइकल होते रहने चाहिए। अगर मान लो एक एरिया के अंदर जो खाना है वो रिप्लेस नहीं होगा तो वो आप सोचो कि वो वहां का जो ecosystem है वो ही डेड हो जाएगा। तो मेराइन ecosystem क्या है कि जैसे फिश आई, छोटी फिशेज आती हैं उनको बड़ी फिश खाती है, और कोरल रीफ्स होते हैं, और वो वो आपको कैसे बनता है, इसके कोरल रीफ्स होते हैं वो डेड हो जाते हैं और उनके ऊपर वापस कोरल रीफ्स जो है ब्लूम हो जाते हैं, वापस बन जाते हैं। तो ये क्या है, ये ecosystem है। अगर ऐसा नहीं होगा तो कोरल रीफ्स भी डेड हो जाएंगे। तो ये क्या है, ये न्यूट्रिएंट जो साइकिल है वो चलता रहता है, वाटर का फिल्ट्रेशन होता रहता है, क्लाइमेट का रेगुलेशन, क्योंकि आपको पता है कि जब ओशन करंट्स एक जगह से दूसरी जगह जाती है तो वो क्या अपने साथ में हीट लेके जाती है, न्यूट्रिएंट्स लेके जाती हैं, फिर वो तो इस तरह से क्या है पूरा एक सर्कुलेशन बना हुआ है जिसको ओशन सर्कुलेशन कहते हैं, ग्लोबल ओशन सर्कुलेशन। ओके, और ये इन सब से क्या होता है, हमें सपोर्ट मिलता है। आपको क्या लगता है कि जो हम लोग फिशिंग करते हैं वहां फिश रहती है क्या, एनी टाइम रहेगी वहां पर? ऐसे थोड़ी होता है। वो जो फिश होती है वो घूमती रहती है, चलती रहती है, उनका भी एक पूरा हाइबरनेशन है या फिर जो माइग्रेशन वो चलता रहता है। तो नई फिशेस आती रहती है, पुरानी वाली जाती रहती है, तभी वो फिशेस वहां पर आती है, हम लोग उसको कंज्यूम करते हैं। तो और जो अपनी जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं वो भी मेराइन ecosystem से जो है मेल कर, मेल खाती है, मतलब मैच करती है। तो आप अभी तक भी यहीं हो, यू आर स्टिल हियर। आप कमेंट में मुझे बताओ कि अभी भी आप आ, मतलब हो यहाँ पर, you are listening me, okay fine, you are writing, fine fine. तो अभी तक तो कोई समझने वाली सी बात है नहीं। उसके बाद में हम लोग जानते हैं ह्यूमन इकोलॉजी। तो ह्यूमन इकोलॉजी क्या होती है? It is the study of relationship between humans and their natural, social and built environments. Ecology क्या है? ये ह्यूमंस और उनका नेचुरल, सोशल और जो बिल्ट आसपास को जो इन्वायरमेंट है उसके साथ में जो रिलेशनशिप होता है उसको इकोलॉजी कहा जाता है। आगे जानेंगे कि ये जो ecosystem टर्म है किसने दिया, इकोलॉजी टर्म किसने दिया, तो ये सब आगे हम पढ़ेंगे। पहले आप जस्ट एक डेफिनेशन जानो कि एग्जैक्टली ये होता क्या है। हुँ? उसके बाद में ecosystems definition and component, geographic classification of humans. एक मिनट, हाँ, अब देखो ecosystem देखो कैसे वर्क करता है, इग्नोर दिस, ये वो है, इसकी आउटलाइन है कि वी आर, uh, क्या हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं। पहले तो हम लोग ecosystem definition एंड कंपोनेंट्स पढ़ेंगे, ठीक है ना। ecosystem की definition थोड़ी सी पढ़ चुके हैं, पर उसके कंपोनेंट्स भी पढ़ेंगे आगे। फिर आगे हम लोग ecosystem के ज्योग्राफिकल, ज्योग्राफिकल classification के बारे में पढ़ेंगे और लास्ट में ह्यूमन इकोलॉजी के बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो स्टे कनेक्टेड, जाना नहीं है। बोर हो तो मुझे बता देना, ओके, कि मैं बोर हो गया या हो गई। I, I even don't know that, uh, whether, uh, you know, थोड़ा नाम से पता नहीं चलता है आजकल जेंडर, तो I am sorry if I am neutral. Okay fine. Ecosystem services, तो देखो ये आपके सामने जो डायग्राम है वो किस तरह से काम करता है। देखो सारे के सारे जो है एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। आपको दिख रहा है ये जो छोटी लेडी है इन्होंने पंपकिन ले रखा है, चिकन है, फ्रूट्स हैं, गाय है, हम्म, और देखो, अ, इसके अंदर फिश हो गई, हम्म, डियर है, डॉग है। तो ये सारे के सारे को दिख रहा है एक तरह से सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है। ये सारे के सारे जो है ecosystem सर्विसेज के अंदर आते हैं कि फूड हो गया, drinking water, water for utility, other uses, wood fibre and genetic sources, ठीक है। ये तो है सारी provisional, provisioning services. Cultural services क्या होती है, जैसे green recreation, natural heritage, symbolic value, science and education, ये सारी कल्चरल सर्विसेज में आती हैं। आप सोचो education is also a part of ecosystem services, okay. तो ये सर्विसेज है कुछ। फिर है रेगुलेटिंग सर्विसेज, मतलब ecosystem को कौन-कौन चीजें रेगुलेट करती है, जैसे कि coastal protection, water soil air quality regulation, soil की फर्टिलिटी, कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन। कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन मतलब कार्बन का जो अब्जॉर्प्शन होता है ना उसको सिक्वेस्ट्रेशन कहते हैं। सॉइल इरोजन, पोलिनेशन, वाटर का storage, natural mechanisms to suppress pest and disease, natural ways लिखा हुआ है, not the chemical ways. Prevention of heat islands, ये मेरे पीछे चला जाता है, इसको मैं एक मिनट, आपको परेशानी ना हो, मैं इसको ट्रांजिशन कर देता हूँ। हाँ अब देखो, Pro-, uh, prevention of heat islands, mediation of noise, wind and visual impacts, ये सारे के सारे रेगुलेटिंग सर्विसेज, ठीक है। क्या है, रेगुलेटिंग सर्विसेज हैं, ये सारी कल्चरल सर्विसेज हैं, and these are called provisioning services. Okay, understood. इसके बाद में हम लोग थोड़ा सा definition वगैरह के बारे में जानते हैं इसकी। देखो ecosystem क्या है, एक बायोलॉजिकल कम्युनिटी है ऑर्गेनिजम्स के इंटरेक्शन की उनके फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ। दिस सिंपल एक definition है सिंपल सी।
और <clears throat> दो मेन कंपोनेंट होते हैं, there are two main components. First is biotic component, second is abiotic component. Biotic components, what are biotic components? These are living organisms such as plants, animals and microorganisms, as we have already read it. Second is abiotic component. Abiotic component is non-living factors such as water, air, soil and sunlight. So these are abiotic components. तो समझ में आया बायोटिक और एबायोटिक का difference? Living organisms and abiotic is non living organism या फैक्टर्स जैसे कि एयर, वाटर, सनलाइट, ये सब जो चीजें होती हैं। हम्म, okay. Ecosystem can be natural और आर्टिफिशियल। Ecosystem होता है वो नेचुरल भी हो सकता है और आर्टिफिशियल भी होता है। अब जैसे कि एग्जाम्पल बताते हैं आपको मैं, ये देखो बायोटिक फैक्टर्स और एबायोटिक फैक्टर्स, जैसे फंजाई, बैक्टीरिया और भी सब माइक्रो माइक्रोब्स हैं जो प्लांट्स हो गए हैं, एनिमल्स हो गया, ये एक्वाटिक, ये सारे बायोटिक में आ गए। Air, salinity, soil, temperature, light, water, minerals, pH value and humidity, these are, these are abiotic factors. और भी है क्या? ये देखो जो आर्टिफिशियल और जो, अ, नेचुरल ecosystem में डिफरेंस क्या है, अगर आपको आ जाए पूछ ले तो we should know about the natural systems क्या है, जो कि टेरेस्ट्रियल एंड एक्वाटिक। स्टार्टिंग में जो स्लाइड्स थी ना अपनी कि एक्वाटिक कौन से हैं और टेरेस्ट्रियल वाले लैंड वाले और एक्वाटिक वाटर वाले, तो ये सारे नेचुरल है, जैसे कि grasslands, forest, deserts, these comes under terrestrial जो कि लैंड के ऊपर है, और एक्वाटिक जो कि मेराइन एंड फ्रेश वाटर। फिर आर्टिफिशियल ecosystem जैसे कि एग्रीकल्चरल फील्ड, ये आर्टिफिशियल ecosystem में आया क्योंकि हमने बनाया है वो। Are you getting the point? हमने उसको बनाया है। एक्वेरियम जो है वो हमने बनाया है। पोल्ट्री फार्म्स सारे जो हैं, चिकन्स हैं जो कि, तो वो सारे एक सा, एक, एक जगह थोड़ी आ गए, हमने वो फार्मिंग की है। जू ऐसे तो जंगल है, बट जू जो है वो आर्टिफिशियल ecosystem हमारे द्वारा बनाया गया है। तो now you know the difference between, ये तो नाम से ही पता चल रहा था कि what are natural and artificial ecosystem. अब दिक्कत क्या है कि कभी-कभी बहुत ज्यादा सिंपल जो चीजें होती है ना उसको भी हम लोग कॉम्प्लिकेटेड बना देते हैं। Let me tell you my story कि अगर सपोज करो ऐसा आ जाए कि which of the following question, अगर इस तरह से पूछा जाए which of the following are natural ecosystem, इस तरह से क्वेश्चन आ जाए आपके सामने और आपको वन टू थ्री और फोर या फिर ये मान लो ये आपके सामने ऑप्शंस आ गए, एमसीक्यू क्वेश्चन आ गया, तो साफ-साफ दिख रहा है कि these are the easy easy answer है ये वाला। बट कभी-कभी हम लोग क्या कर देते हैं, ओवर थिंक करते हैं कि इतना इजी क्वेश्चन तो नहीं पूछ सकती है यूजीसी, क्यों नहीं पूछ सकती भाई?
ठीक है। तो डोंट ओवर थिंक। और जैसे आपने ये क्वेश्चन देखा, जो फर्स्ट आंसर आपके दिमाग में आ रहा है, like most, uh, most of the time that answer is correct. तो मैं क्या करता हूं, जब ऐसा कुछ सिचुएशन होता है कि आई ओवर कंफ्यूज, कि मैं कंफ्यूज हो गया, मुझे उस क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम लग गया, तो मैं यही सोचता हूँ कि सबसे पहले मेरे दिमाग में कौन सा ऑप्शन आया था, दैट इज द मोस्ट मतलब प्रोबेबल आंसर वही होगा, ठीक है। तो ऐसे आपको, अ, गेस वर्क का एक थोड़ा सा मैंने ट्रिक बताया कि आप ऐसे कर सकते हो। सबसे पहले जो दिमाग में आपको जब गेस वर्क ही करना है, जब तुक्का ही लगाना है, तब वो तुक्का लगाओ जो सबसे पहले आपके दिमाग में आया, क्योंकि बॉडी ने उसको, आपकी जो रिफ्लेक्सेस है सबसे पहले वही दिमाग में आया, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। तो ये आर्टिफिशियल और, अ, जो है ecosystem था। उसके बाद में ये देखो, ये हो गया। Then comes the geographical classification of ecosystems. Geographic classification भी पढ़ चुके हैं, एक्वाटिक एंड टेरेस्ट्रियल, मेराइन और फ्रेश वाटर पढ़ चुके हैं, forest, desert, grassland, mountain, fresh water, river, lake, wetland and marine. तो दीज आर नेचुरल ecosystem के प्रकार थे, ओके। फिर ये देखो Terrestrial ecosystems के बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। Terrestrial ecosystems क्या होते हैं? दीज आर द ecosystems जो कि लैंड के ऊपर मिलते हैं, grouped into biomes which are large regions with similar climate, vegetation and animal life. तो देखो बायोम्स का यहाँ पर आपको definition दे दिया कि व्हाट आर बायोम्स, और बायोम्स क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम के अंदर। ये जो क्वेश्चन है ये आया हुआ है कि what do you mean by biomes. तो biomes are large regions with similar climate, vegetation and animal life. एक बड़ा एरिया है जहां पर क्लाइमेट भी सेम हो, वेजिटेशन सेम हो और एनिमल की जो एनिमल जो लाइफ है वहां पे एनिमल्स भी सेम तरह के मिलते हों, उनको बायोम्स कह देते हैं। जैसे कि कुछ कॉमन Terrestrial बायोम्स के इसने एग्जाम्पल दिए हैं। First is tropical rain forest. पहला क्या है? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, जो कि इक्वेटर के पास में होते हैं, characterized by high biodiversity, high precipitation and warm temperatures year round. यहाँ पर क्या होते हैं? What are tropical rain forest? जो कि इक्वेटर के पास में होते हैं, वहां पर बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा होती है, प्रेसिपिटेशन ज्यादा होता है और वहां पर टेम्परेचर पूरे साल, all the year, most of the year the temperatures are warm. Why? Because it equator पर जो सोलर रेडिएशन है वो सबसे ज्यादा होती है। ये इक्वेटर है ना, जो सोलर रेडिएशन है वो सबसे ज़्यादा और सबसे सीधी वहीं गिरती है, इसलिए सनलाइट वहाँ पर ज़्यादा होने के कारण टेम्परेचर्स वार्म होते हैं। Okay, then comes the savanna. Savannas are what? क्या होते हैं सवानाज? इतना नाम सुना है, एग्जैक्टली होता क्या है ये? These are grasslands with scattered trees. ये ऐसे grasslands होते हैं जो कि scattered trees, grasslands with scattered trees, grasslands जो कि जहाँ पर पास्चराइजेशन होता है, जो कि जो जिसको चरवाहा बोलते हैं अपन लोग, अपने एनिमल्स लेकर जाते हैं, तो वो ये सवानाज ऐसे grasslands होते हैं जहाँ पर ट्रीज होते हैं बट वो स्कैटर्ड होते हैं, सिंपल एज that. मिलते कहाँ हैं? Where are these generally found? Africa, Australia, South America, and it is distinct, characterized by distinct wet and dry season. Tropical rain forest में वार्म टेम्परेचर रहते हैं थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल वार्म टेम्परेचर ही मिलेगा वहाँ पर। बट जो सवाना टाइप ऑफ क्लाइमेट जो सवानास के अंदर होते हैं वहाँ पर आपको वेट और जो ड्राई सीजन है एकदम डिस्टिंक्ट मिलेगा, एकदम मिलेगा कि हाँ these are the months for the dry season and these are the months for wet season. Tropical rain forest में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं। Then comes the desert. Dry regions with sparse vegetation found in parts of Africa, Asia and North America. Deserts कहाँ पाए जाते हैं? अफ्रीका, एशिया, नॉर्थ अमेरिका। और यहाँ पर क्या होता है? Extreme temperature variation between day and night. Day and night के अंदर एक्सट्रीम वेरिएशन होता है। जैसे कि अपने नॉर्दर्न पार्ट ऑफ जो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया का आप देखिए, दिन के अंदर टेम्परेचर 47, 45 तक भी पहुँच रहा है, हुँ? और रात को वही टेम्परेचर लाइक 10, 38, 30, 37 तक पहुँच जाता है वो। तो are you able to are you able to understand कि कितना ज़्यादा वेरिएशन है? हमको लग रहा है क्योंकि हम लोग रहते हैं उस एनवायरनमेंट में, that's why we don't feel it कि ऐसा भी होता है क्या। But the variation of 10 to 15 degrees is too much, ठीक है। स्पेशली जो जो डेजर्ट होता है वहाँ पर क्या है कि जो सॉइल होती है वो जल्दी ठंडी हो जाती है और जल्दी गर्म भी हो जाती है। तो आपको पता है ना कि लैंड होती है वो जल्दी गर्म होती है, जल्दी ठंड ठंडी होती है as comparison to ocean waters, as compare to water bodies. तो deserts ऐसे हैं। अपना डेजर्ट कौन सा है? Thar desert. Okay, Thar desert is in Rajasthan. Forest can be classified as temperate, boreal and boreal और deciduous depending on the climate and types of trees present. हम लोग छोटे से थे तब से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि किस किस तरह के जो है फॉरेस्ट होते हैं, temperate forest, deciduous forest, boreal forest और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट तो एक अलग ही ecosystem है क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी होती है। तो these are the terrestrial ecosystems.
तो first we will get to know about tropical rain forest. Tropical rain forest are found near equator. Equator के पास में मिलते हैं, हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। हाई डाइवर्सिटी, हाई प्रिसिपिटेशन होता है, वी ऑलरेडी रेड इट। कितना, कितना होता है, अब देखो क्वेश्चन कैसे आ जाते हैं कि एनुअल जो प्रिसिपिटेशन है वो कितना होता है, four hundred centimetre. First type of questions are asked in the examination कि annual mean temperature, annual mean precipitation. Okay, तो हमें थोड़े ये जो डेटाज हैं इनको याद रखना पड़ेगा। And what you can do, you can make a table, आप टेबल बना सकते हो और उसको आप डिवाइड कर कर सब तरह के जो है ecosystem को, और फिर वहां पर कितने प्रिसिपिटेशन हो रहा है, कितना ज़्यादा टेम्परेचर है, जैसे आगे आपको बता, बताया है कि 25 डिग्री टेम्परेचर वहां पर एनी टाइम रहता है, एवरेज टेम्परेचर 25 डिग्री है। तो ये हमें याद होना ज़रूरी है। ओके, आ, पूछ सकते हैं एग्जाम के अंदर, इस तरह से क्वेश्चंस आए भी गए हैं और पूछा भी जा सकता है। तो और एग्जाम्पल क्या है रेन फॉरेस्ट का, एग्जाम्पल्स कहाँ है rain forest? Amazon, Amazon basin in South America, जो अमेजोन बेस, अमेजोन रेन फॉरेस्ट है वो एक तो उसका पार्ट है। कहाँ है? ब्राजील के अंदर है। Most of the Amazon rain forest in Brazil. Congo basin in Central Africa and the Indonesian archipelago in South East Asia. These are the location where tropical rainforests exist. Okay, examples कोई स्पीसीज, वहां पर किस तरह के जो है स्पीसीज पाए जाते हैं, किस तरह के पाए जाते हैं? जैगुआर नाम सुना होगा आप लोगों ने, ये इसका साइंटिफिक नेम है, पैंथेरा उनका। हार्पी ईगल, इसको बोलते हैं हार्पिया, हार्पियाजा एंड रफेलेशिया फ्लावर, इसको रफेलेशिया अर्नोल्डी भी बोला जाता है। ठीक है, तो आपको दिख रहा है क्या इसमें? देखो हार्पी ईगल इसमें दिख जाएगा आपको पीडीएफ में ना, कोई इशू नहीं है। अब मैं साइंटिफिक नाम क्यों लेके आया हूं आपको पता है? बिकॉज ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम के अंदर। ठीक है, आपको ये पूछ लेंगे कि, अ, लाइक हार्पिया हार्पेजा ये कौन से, अ, जो है एनिमल का साइंटिफिक नेम है, तो ऐसा क्वेश्चन आया है तो ये पूछा जा सकता है। ये तो चलो बहुत इजी है थोड़ा, जैसे पैंथेरा और ओनका, जस्ट सपोज कि पैंथेरा ओनका का क्वेश्चन आ जाए, यही क्वेश्चन आ जाए कि पैंथेरा ओनका किस एनिमल का साइंटिफिक नेम है, और उसमें ऑप्शन क्या जाएंगे, tiger, lion, panther and jaguar. अगर इस तरह का क्वेश्चन आए तो आप कैसे करोगे? Automatically our mind will think कि पैंथेरा है तो पैंथर ही होगा, और ये उल्टा हो गया, तो इस तरह से क्वेश्चन है वो गलत हो सकता है। ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब आप बोलोगे, यू कैन आस्क मी कि सर इतने सारे एनिमल्स हैं, इतने सारे स्पीसीज हैं, सबके कैसे याद, कैसे याद रखेंगे हम नाम? तो कुछ नाम तो देखो नोट्स के अंदर है, मिल जाएंगे यहाँ पर, और कुछ नाम आपको जो आप डेली चारों तरफ जो न्यूज़ आती है ना अपने न्यूज़ पेपर के अंदर आप देखोगे कि तरह तरह के स्पीसीज का आ, कभी ये मिल गया, कभी अलग तरह का स्नेक मिला है, कभी फ्लावर की प्रजाति मिली है, बटरफ्लाई की कोई नई स्पीसीज मिली है। तो ये सब चीज़ें आपको करंट अफेयर से अपडेटेड रहने पर मिली, मिलती रहेगी, ठीक है। मैं भी लेता रहूँगा, बट आप लोगों को भी जो है चारों तरफ न्यूज़ का नज़र रखना है, तो वहीं से क्वेश्चन आएगा, क्योंकि यूजीसी भी ऐसे थोड़ी कि हाँ बैठी है और रैंडमली वो सोच रहे हैं कि हाँ let's go with this, no, वो रिलेवेंट क्वेश्चन ही पूछेगी। जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो रिलेवेंट आते हैं। तो आपने पेपर देखा होगा, पेपर देखना 2023 वाला, तो आपको पता चलेगा कि कहीं से भी कोई एग्जैक्ट आउट ऑफ सिलेबस कुछ नहीं है, everything is in syllabus plus current affair mixture है उसके अंदर। तो you should be reading newspapers. Newspaper नहीं पढ़ पा रहे हो तो न्यूज़ कोई जिस्ट जहां पर मिलता है उसको देखिए, और अपने आप को करंट अफेयर से अपडेटेड रखना है, बिकॉज ये ecosystem वगैरह के जो क्वेश्चन है ना, ये मैंने नोटिस किए हैं, करंट अफेयर से ही ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। हम्म? उसके बाद में है savannas. Do you want to ask anything? You can ask me. और आप पूछते रहो, कोई दिक्कत नहीं है ना। या सेशन को इंटरेक्टिव रखोगे तो आप भी बोर नहीं होगे। If you want to ask anything you can. Okay, can I get PDF? Obviously you will get भाई, पीडीएफ तो मिलेंगे ना, पीडीएफ तो मिलेगा इसका। आपको पता है क्या मिलेगा? आपने अभी बैच अभी आपने अभी ज्वाइन किया है तो ये सेशन मिलेगा आपको 11 बजे मैं रोज आऊँगा, 11 से 1 तक हमने रखा हुआ है कि कोई अगर टॉपिक है वो लंबा खिंच जाए या फिर, तो हमने 2 घंटे रखे हैं। नॉर्मली it ends in 1:30, एक डेढ़ घंटा में, डेढ़ घंटा तो होता ही है, ठीक है। तो पहली बात तो आपको ये मिलेगा। दूसरा ये है कि जो भी आपको जो स्लाइड दिख रही है ना, वो उसका पीडीएफ मिलेगा आपको। ये जो मैं कर रहा हूँ ये आपको मिलेगा। और अगर आपको ये सेशन वापस देखना है तो इसका रिकॉर्डेड सेशन भी मिलेगा, ठीक है। तीन चीज़ हो गई। फोर्थ चीज़ क्या होगी कि ये अपन जो भी पढ़ रहे हैं ना आज, इससे आपको प्रैक्टिस पेपर्स मिलेंगे जस्ट इसके ख़त्म होने के बाद में। उसको हम लोग डीपीपी बोलते हैं, डीपीपी, डेली प्रैक्टिस पेपर। तो जो भी हम लोगों ने पढ़ा है इसमें से, मतलब मैं क्या चाह रहा हूं कि हम लोगों ने जो पढ़ा है ना उसको आज ही वाइंड अप कर देना है। Don't keep it for tomorrow, क्योंकि कल तो कोई नया सेशन आएगा ना, तो बैकलॉग रखना ही नहीं है। आप पढ़ो, रिवाइज करो, नोट्स बनाओ, और जो मैंने अभी मैं डीपीपी दूंगा, मतलब आपको एप्लीकेशन में शो हो जाएगा, वहां पर क्वेश्चन पेपर्स होंगे, मतलब क्वेश्चंस होंगे आपको अटेम्प्ट करने हैं, और वो क्वेश्चंस इसी में से होंगे, ठीक है। तो बस फिर मैंने आ, कुछ नहीं आएगा फिर बाहर से, ठीक है। चलो The second is savannas. तो सवानाज मैंने बताया कि जो grasslands थे स्कैटर्ड ट्रीज के साथ, जो कहाँ मिलते हैं, पार्ट्स मिलते हैं Africa, Australia and South America के पार्ट्स में मिलते हैं। इनकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, distinct wet and dry season, ये अपन पहले पढ़ चुके हैं। अब देखो इसका जो एनुअल रेनफॉल कितना है, 50 टू 130 सेंटीमीटर, उसका कितना था 400 centimetre annually. Just see the, see the difference between savannas and tropical rain forest, ठीक है। फिर तो ये इसका अपना, अ, एनुअल रेनफॉल है। उसके बाद में एग्जैक्टली जो सवानाज होते हैं वो कहाँ होते हैं, Serengeti plain in Tanzania, Kruger National Park of South Africa and Cerrado in Brazil. So ये जो है सवाना टाइप ऑफ जो है, अ, सवाना ecosystem है। ये तीन एग्जाम्पल क्यों है, because यहाँ पर प्रोमिनेंट है। हमारे इंडिया में भी सवाना टाइप ऑफ क्लाइमेट है, ओके, कुछ कुछ जगह पर, क्योंकि अपना इंडिया तो वैसे ही बहुत डाइवर्स है, तो अलग-अलग टेम्परेचर्स हैं, डेजर्ट भी है, तो हमारे, अ, जो माउंट ऊपर हिमालय भी आ गया, अपने पेनिनसुला होने की वजह से, अ, we are coastal region also, Western Ghat है और ईस्टर्न घाट्स हैं, बहुत सारी रिवर्स बहती हैं, तो अपने तो बहुत डाइवर्स एक, अ, ecosystem अपने इंडिया का। तो और सवाना के अंदर कौन से स्पीसीज मिलते हैं, अफ्रीकन एलिफेंट, जिसको क्या बोलते हैं, देखो हट जाता हूं, ये लोक्सोडोंटा अफ्रीकाना, ये है अफ्रीकन एलिफेंट का नाम है, ये सवाना ecosystem का एक स्पीसीज है। अफ्रीकन लॉयंस जो बोलते हैं उसको पैंथेरा लियो बोलते हैं, और एकेसिया ट्रीज जो कि अकेसिया एस डबल पी, ये इसका साइंटिफिक नेम है। तो these are the species that are found in savanna, uh, type of ecosystem. Okay, आगे बढ़े, फिर अपने बाद में आ जाता है डेजर्ट। ये आपके सामने डेजर्ट है, आप कभी गए हो डेजर्ट में? Have you ever been to a desert? No. Okay, so this is the desert. Uh, it's, it's the photo of I think Sahara. I don't exactly have the, but desert तो deserts होते हैं। ये आपको दिख रहे हैं, ये है, ये सैंड ड्यून है, और ये क्या है, आगे बढ़ता हुआ चलता है। फिर ये सैंड ड्यून जो होता है ना वो यही है। तो ये क्या है कि जैसे जैसे आपको दिख रहा है कि इसके अंदर मिट्टी बह रही है, तो ये मिट्टी क्या करती है, कहीं होती है, रिसाइड होती है, और ये फिर आगे बढ़ती हुई जाती है। तो इस तरह के इनको हिंदी में तो टीले बोलते हैं, हिंदी में तो टीले बोला जाता है इनको। तो ये जो सैंड ड्यून्स हैं ये क्या है, ये डेजर्ट, मतलब डेजर्ट का निर्माण, इस कोई भी वेजिटेशन नहीं है, ठीक है।
तो deserts क्या होते हैं? आपको मैं डेजर्ट में को याद आया कि जो बरचान वर होती है, एक मिनट मैं लिख देता हूं, ये एक डेजर्ट सैंड ड्यून का प्रकार है बरचान। ओके, एक होता है सैफ ड्यून, क्योंकि मेरे दिमाग में जो जो चीज़ें आ रही है मैं लिख दे रहा हूँ आपको, क्योंकि ये चीज़ें पूछी गई हैं प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशंस में। बरचान आया हुआ है और सैफ ड्यून आया हुआ है, तो इसको आप थोड़ा सा देख लेना। थोड़ा सा क्या मैं भी करवाऊंगा, बट मैं लिख रहा हूँ जिससे कि आप मेरे को रिमाइंड करवा सको बाद में कि सर ये भी था। तो एक्चुअली सैफ ड्यून क्या होते हैं, वो छोटे छोटे ड्यून्स थे। जैसे आपको पता है ये तो एक तरह से पूरा बड़ा ड्यून है, पूरा टीला है, और आप जैसे कि सैफ ड्यून ऐसा था कि इस तरह से फॉर्मेशन थे। उस एक ड्रोन फोटो थी मेरे पास है वो, तो जैसे एक डेजर्ट है और जब ऊपर से उसका फोटो लिया गया तो इस तरह से है ड्यून्स थे। तो ये जो ड्यून्स हैं these are sand dunes. Okay, question ये आया था कि सेफ ड्यून डिपोजिशनल एक्टिविटी है कि इरोजनल एक्टिविटी है, मेरे ध्यान आ गया। क्वेश्चन आया था कि सेफ ड्यून्स आर इरोजनल और डिपोजिशनल, तो मैं ये बता दूं कि जो सेफ ड्यून्स होते हैं वो डिपोजिशनल एक्टिविटी के प्रकार होते हैं, डिपोजिशन डिपोजिशनल एक्टिविटी। और जो बरचांस होते हैं वो भी डिपोजिशन का प्रकार है, ठीक है। तो याद रखना ये ये क्वेश्चन आया था अभी 2023 के अंदर। उसके बाद में अब देखो यहां पर जो एवरेज रेनफॉल कितनी है, deserts बहुत ड्राई रीजन्स होते हैं, स्पार्स वेजिटेशन, आपको दिख रहा है फोटो में कि वेजिटेशन दूर की बात है, कोई परिंदा भी नहीं है यहाँ पर, ठीक है। Africa, Asia and North America में मिलता है। यहां पर लेस देन 25 सेंटीमीटर रेनफॉल होती है, less than 25, just see the precipitation levels annually का है ये पूरे साल। Characterized by extreme temperature of variation between day and night. Day and night में बहुत ज्यादा वेरिएशन होता है। I told you the reason why, because of the sand. Sand जल्दी गर्म हो जाती है और जल्दी ठंडी हो जाती है। एग्जाम्पल्स क्या है? Sahara desert in Africa, Arabian desert in Middle East, Mojave desert in United State, और तो थार डेजर्ट है वो अपने इंडिया में।
ठीक है, ये तो है अपने, अ, ये, अ, deserts हैं। आगे हम लोग आराम से डिटेल में इसको जानेंगे और भी deserts कैसे कैसे, डेजर्ट के अंदर कौन कौन सी स्पीसीज होती हैं। Ecosystem वाले चैप्टर में इतना ही है, ठीक है ना, इसमें ज़्यादा सहारा डेजर्ट पर पीएचडी नहीं करनी है, but we should know that Sahara desert exactly है कहाँ पर। और इससे अपन एक ज़्यादा और आगे बढ़े तो ये जान सकते हैं कि सहारा डेजर्ट अफ्रीका के कौन कौन से कंट्रीज में फैला हुआ है, अपन बस इतना जान सकते हैं। ओके, चलो एग्जाम्पल्स क्या क्या मिलते हैं वहां पे? Dromedary camel, fennec fox, saguaro cactus. तो ये जो कैक्टस तो अपने भी मिलता है, अपने कैमल भी मिलता है, बस मैंने फॉक्स की थोड़ी सी, आई थिंक फॉक्स हमारे कम है यहाँ पर, but camel and cactus these are the normal species in desert. Then comes the forest. Forest है उसको अपन टेम्परेट, बोरियल, डेसिडस एंड, uh, जो है इन तीन के अंदर हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। किस किस तरह के क्लाइमेट होते हैं और किस किस तरह के ट्रीज प्रेजेंट होते हैं उनके बेसिस पर भी हम फॉरेस्ट को डिवाइड कर सकते हैं। तो पहला जो है वो है टेम्परेट फॉरेस्ट। वहां का जो, अ, टेम्परेचर क्या होता है बेटा? More moderate temperature. Second is rainfall क्या है? 75 टू 150 सेंटीमीटर्स एनुअली होती है। याद, याद हो जाएगा। देखो ये क्वेश्चंस आएंगे, these are the questions which are asked in the examination. और ये मिलते कहाँ हैं? North America, Europe, East and East Asia, यहां पर टेम्परेट फॉरेस्ट पाए जाते हैं। ये आपको याद रखने हैं। These forest have distinct seasons and home to both deciduous and evergreen trees. Temperate forest के अंदर दोनों तरह के ट्रीज होते हैं, डेसिडस और एवरग्रीन ट्रीज। एग्जाम्पल्स मतलब टेम्परेट फॉरेस्ट कहाँ मिलते हैं? Great Smoky Mountains National Park in United States, Black Forest in Germany. तो इस साथ साथ में आपका करंट अफेयर्स भी तैयार हो रहा है। अगर कल को क्वेश्चन आ जाए कि where is the Black Forest, कोई आइडिया नहीं है ब्लैक फॉरेस्ट कहाँ है। ब्लैक फॉरेस्ट कभी सुना था आपने नाम कि ब्लैक फॉरेस्ट है वो जर्मनी के अंदर। कुछ क्वेश्चन आ जाएगा which of the following, uh, countries, या फिर ऐसे पूछ लेंगे Black Forest is in which of the following country, China, USA, Russia, Germany, या फिर रशिया, जर्मनी, फ्रांस, uh, इटली और, uh, जो है मंगोलिया, या कुछ भी इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है तो एमसीक्यू आपका रेडी हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। एग्जाम्पल्स, uh, जो है, uh, स्पीसीज के, white tailed deer, red fox, दिख नहीं रहा होगा एक minute, red fox, red fox, white tailed deer और sugar maple, these are the example of species that are found in temperate forest. Understood?
उसके बाद में जो सेकंड आता है वो आता है बोरियल फॉरेस्ट। अब एग्जाम्पल पता है, क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि टाइगा फॉरेस्ट को कौन सा फॉरेस्ट कहते हैं, like which of the following forest are also called taiga, taiga forest या टाइगा फॉरेस्ट, जैसे आप प्रोनाउंसिएशन करें इसका। तो बोरियल जो फॉरेस्ट है, temperate, evergreen, deciduous and boreal, तो ये चार ऑप्शन आ जाएँगे और टैगा फॉरेस्ट पूछ लेंगे कौन सा है। तो बोरियल फॉरेस्ट होते हैं वो टैगा फॉरेस्ट के टाइप, मतलब दूसरा नाम उसका वो है। ये हायर नदर्न लैटिट्यूड्स में प्रेजेंट लोकेटेड रहते हैं। Boreal forest experience cold winters, वहां की जो विंटर्स होती है वो बहुत कोल्ड होती है, समर्स होती है वो बहुत शॉर्ट होती है, प्रिसिपिटेशन लो होता है। कितना प्रिसिपिटेशन है? Four forty to one hundred. और जो टेम्परेट फॉरेस्ट में क्या था? Seventy five to one fifty. तो ये आपको थोड़ा सा बेटा डिफरेंस याद रखना है। और वहां पर कौन से ट्रीज होते हैं? कोनिफरस ट्रीज होते हैं। और टेम्परेट फॉरेस्ट में कौन से थे? डेसिडस एंड एवरग्रीन ट्रीज। तो समझ में आ गया क्वेश्चंस कहां से बन सकता है। Questions can be that which like, uh, coniferous forest कौन से, uh, जो है फॉरेस्ट ecosystem में मिलते हैं, तो वो टैगा फॉरेस्ट ecosystem में मिलते हैं। तो ये आपको जहां आपको डिफरेंस आ जाए ना, जहां आपको डिफरेंस दिख रहा है कि हाँ ये तो वहां मिलता है, ये वहां मिलता है, तो वहीं से क्वेश्चंस पूछा, पूछ लेंगे फिर। एग्जाम्पल्स कहाँ हैं, जब ये टैगा फॉरेस्ट होते कहाँ हैं? साइबेरिया, क्योंकि आपको पता है वहां पर विंटर्स होती है वो बहुत कोल्ड होती है, समर्स बहुत शॉर्ट होती है, तो ऑटोमेटिकली आप दिमाग में ले जाओ कि ये हायर लैटिट्यूड्स के फॉरेस्ट्स हैं। साइबेरिया आपको पता है एकदम ऊपर है, जैसे मान लो ये अपना अर्थ है तो यहाँ पर साइबेरिया है एकदम आर्टिक सर्कल के पास में, तो साइबेरिया, स्कैंडिनेविया एंड नॉर्दर्न कनाडा, तो यहाँ पर इस एरिया में क्योंकि वहां पर बहुत कोल्ड विंटर्स कोल्ड होती है तो वहां पर ये पाए जाते हैं। कॉनिफरस जैसे वो नहीं होते हैं इस तरह के जो, अ, होते हैं, एक क्रिसमस ट्री वगैरह, इनको कॉनिफरस ट्रीज में ही मतलब माना जाता है, जो कि पॉइंट शेप्ड के होते हैं। वहां पर, अ, स्नोफॉल होता है तो वो बिकॉज ऑफ द पॉइंटेड तो वो बह जाती है इस तरह से। अगर बड़ा पत्ता होगा तो वो पत्ते के ऊपर, लीव्स के ऊपर वो, अ, जो स्नो है वो रह जाएगी, पर जब कोनिफरस ट्रीज होंगे तो वो जैसे ही, अ, जो स्नो है वो गिरेगी वो स्लाइड होके नीचे आ जाएगी, ठीक है। तो ये क्या है, एक नेचर भी एक बहुत ही मतलब it's very beautiful, if you notice carry carefully आपको समझ में आएगा वहां पर ये क्यों है, पॉइंटेड क्यों है वहां पर। This is the reason, adaptation by the nature of climatic conditions throughout the globe. Examples जो कि मिलते हैं वहां पर, Siberian tiger, snowy owl and scots. छोटा कैसे हो गया, नीचे कैसे चला गया, वन सेकेंड, इसका साइंटिफिक नेम।
इसका है वन सेकेंड, कैसे होगा छोटा, हम्म, अब दिख रहा है स्कॉट्स पाइन। तो ये जो है वो उसका प्रकार है। स्पीसीज मिलती है कहाँ पर? बोरियल फॉरेस्ट में। चलिए उसके बाद में the next is deciduous forest. These forest are characterized by trees that shed their leaves seasonally. अपने भी होता है ना जो कि पत्ते झड़ जाते हैं, पतझड़ जिसको बोलते हैं, तो ये जो पतझड़ वाली सीजन होती है वहां पर ये डेसिडस फॉरेस्ट जो है अपना लीव्स सीजनली, अपने यहाँ पर इंडिया में देखो इस तरह के फॉरेस्ट पाए जाते हैं, खूब होते हैं कि अपना पूरा वो शेड कर देते हैं, एकदम स्केलेटन की तरह दिखते हैं, और बाद में उनकी वो स्प्रिंग आती है तो छोटी छोटी पत्तियां आके वापस वो ग्रीनरी आती है। और ये होता क्यों है, ट्रीज का शेडिंग क्यों होता है? ये टेम्परेचर के अंदर जो चेंजेस आते हैं उसकी, उसके रेस्पॉन्स की वजह से, अ, जो है लीव्स गिरती हैं। तो अगर आपको ये पूछ लें कि भैया गिर तो गई, हाँ आपने कर लिया कि हाँ गिर गई, अ, जो लीव्स हैं वो शेड हो गया, रीज़न क्या है? रीज़न इज दिस कि जो टेम्परेचर चेंजेस होते हैं उनके रेस्पॉन्स में जो है, अ, जो ट्रीज की है सीजनल शेडिंग होती है। ये टेम्परेट रीजन में पाए जाते हैं जो यहाँ पर मॉडरेट रेनफॉल होती है, 75 टू 150 सेंटीमीटर वाले रीजन्स में ये फॉरेस्ट पाए जाते हैं। एग्जाम्पल्स क्या है? Eastern United States, western Europe and parts of China and Japan. ये जो है यहाँ पर ज़्यादा पाए जाते हैं, मोस्ट ऑफ द जो फॉरेस्ट होते हैं वो यहीं पर पाए जाते हैं, डेसिडस वाले। एग्जाम्पल्स जैसे कि यहाँ पर इस फॉरेस्ट में कौन-कौन सी प्रजाति रहती है? European roe deer, European badger and oak जो प्ला-, जो ट्री होता है वो पाया जाता है। ओक याद रखना, ओक क्या है? डेसिडस फॉरेस्ट का एक ट्री है, तो याद रखना इसको। उसके बाद में अपने पास है फ्रेश वाटर। ये तो Terrestrial Ecosystem है, फॉरेस्ट है, डेजर्ट हो गया। अब क्या है हमारे पास? फ्रेश वाटर Ecosystem, जो कि जैसे कि रिवर्स एंड स्ट्रीम्स। ये क्या होती हैं? What are rivers and streams? These are the flowing bodies of water ranging from small stream, छोटी छोटी स्ट्रीम से लेकर बड़ी बड़ी रिवर्स तक। आपने देखा होगा जहां से <clears throat> whenever the river is starting, जैसे से गंगा है, गंगा रिवर है, वो उसको जब वो स्टार्ट होती है तो वो गंगोत्री कहलाती है, राइट।
गंगोत्री ग्लेशियर से वो निकलती है, उसका जो, उसको गोमुख भी कहा जाता है, Gomukh. You should know about these things कि गंगोत्री है वहाँ से वो स्टार्टिंग पॉइंट होता है। तो गंगोत्री जब निकलती है तो वो छोटी सी एक स्ट्रीम होती, पतली सी स्ट्रीम होती है। देखो रिवर और स्ट्रीम में ये डिफरेंस है कि स्ट्रीम्स होती हैं वो छोटी-छोटी होती हैं, वो छोटी-छोटी वाटर बॉडीज होती हैं, वो बाद में जाके है ना रिवर का रूप लेती हैं, स्टार्टिंग में स्ट्रीम्स ही रहती हैं। हम्म? They serve as important habitats for the variety of aquatic and terrestrial species, and these help regulate the water cycle and provide essential resources for human population. तो ये क्या है, आपको पता है रिवर्स के अंदर तो एक्वाटिक और टेरेस्ट्रियल स्पीसीज रही, रहती हैं। हम पूरी तरह से रिवर्स के ऊपर डिपेंड है for our consumption, drinking purposes, bathing, जो भी अपने डेली रूटीन में हम लोग यूज लेते हैं पानी, वो रिवर से ही आता है। ओके, इरिगेशन पर्पसेस। तो हमारी ह्यूमन पॉपुलेशन के लिए rivers and streams are very important, obvious. और रिवर्स तो पूरी दुनिया में है, पर मैं जो मेजर रिवर है जैसे कि Amazon river, Nile river, Mississippi river United States में, हमारे इंडिया में ब्रह्मपुत्र, गंगा, तो दी कावेरी, कृष्णा, तो ये सब जो रिवर्स हैं ये रिवर्स का एग्जाम्पल है। हुँ? आपको पता है लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट रिवर नाइल है, ये जो इस, तो इनमें से क्वेश्चन वैसे पूछ लिए गए क्योंकि हम, हम लोगों ने कब से ही पूछे जा रहे हैं, हमारे सिक्स सेवन्थ एट स्टैंडर्ड से पूछा जा रहा है, तो ये क्वेश्चन मोस्ट प्रोबेबली कम आएगा कि which is the largest, which is the longest river and all. अब, अब क्या है कि थोड़े अलग तरह के क्वेश्चंस आते हैं, डेल्टास के बारे में क्वेश्चंस आ जाएँगे, और आ, जैसे कि इस नदी को येलो रिवर क्यों कहते हैं, आ, इसको सोरो ऑफ बंगाल वाली जो रिवर है वो कौन सी है, सोरो ऑफ असम जैसे ब्रह्मपुत्र है उसको सोरो ऑफ असम कहते हैं, आसाम का शोक कहते हैं ब्रह्मपुत्र को, क्योंकि वहाँ पर वो जब लेके आती है तो बहुत फ्लड्स लेके आती है, ह्यूमन लाइफ का लॉस होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर का लॉस होता है, बायोडाइवर्सिटी का लॉस होता है, that's why it is called sorrow of Assam Brahmaputra को। तो इस तरह से जो है थोड़े क्वेश्चंस आते रहे, ठीक है। फिश के एग्जाम्पल्स दिए गए हैं आपको कि ये ये जो फिश, फिशेज हैं, salmon, river otter, bald eagle, ये सब हैं सारे, डॉल्फिन्स हैं, शार्क्स हैं, these all are the species of rivers जो कि एक्वाटिक ecosystem में रहते हैं। फिर दूसरा जो आता है फ्रेश वाटर चल रहा है ये, तो रिवर एंड स्ट्रीम्स आ गई। The second is lakes. Lakes क्या होते हैं, ये लार्ज वाटर बॉडीज होते हैं फ्रेश वाटर के, जो कि लैंड के द्वारा सराउंडिंग होती है, उनकी चारों तरफ आपको दिख रही है, are you able to see the this? तो ये सारे क्या हैं, ये लैंड फॉर्म से तो हैं ये सारे।
ये लैंड है, ये तो ये चारों तरफ जो होता है ये पूरी तरह से ये जो लेक है ये है, ये सारा लेक है। तो ये जो लेक चारों तरफ से एक लार्ज वाटर बॉडी होती है, फ्रेश वाटर होता है जो कि लैंड से सराउंडेड होता है। और इसमें क्या होता है, रिवर्स आकर छोटी छोटी स्ट्रीम्स आती हैं, वो मिलती रहती हैं, जिससे कि इसका जो वाटर है वो साइकिलिंग होती रहती है उसकी। ओके, यहाँ पर बहुत प्लांट्स एंड एनिमल लाइफ को सपोर्ट मिलता है, both in and around water, मतलब पानी के अंदर भी और पानी के बाहर भी। आपको दिख रहे हैं, अब खुद देखो इस स्लाइड को आप जब देखोगे तो इतनी ज्यादा ग्रीनरी और अलग-अलग तरह के प्लांट दिखेंगे, तो कितने अलग हैं। ये एक रेड कलर का हो गया, या फिर तो इस तरह से ये बायोडाइवर्सिटी बहुत होती है यहाँ पर, लेक्स के अराउंड में बायोडाइवर्सिटी बहुत होती है। और ये कैसे बनते हैं, लेक्स कैसे बन सकते हैं? जियोलॉजिकल प्रोसेस जैसे कि glacial, volcanic and tectonic activities के द्वारा लेक्स का निर्माण हो सकता है। तो आपको कोई पूछ ले कि how the lakes are formed, तो these are formed due to glacial, volcanic and tectonic activities. Okay, और या फिर हम लोग जो डैम कंस्ट्रक्शन करते हैं तब जो पीछे जो पानी होता है विशाल, वो भी एक तरह से लेक का ही प्रकार होता है, तो वो आर्टिफिशियल लेक्स भी हो सकते हैं, हमारे द्वारा बनाए गए होते हैं। तो दीज आर लेक्स एग्जाम्पल जैसे कि lake Victoria, lake Baikal, great lakes in North America. तो ये जो कुछ है लेक्स के प्रकार हैं। अब इसमें क्वेश्चन पता क्वेश्चन क्या आता है, डीपेस्ट लेक पूछ लेंगे, हम्म, largest fresh water lake, largest saline water lake, deep, सबसे जो डीप लेक का नाम पूछ लिया जाएगा, तो ये हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सारे जो फैक्ट्स होते हैं ना, डीपेस्ट सबसे ज्यादा डीप कौन सा है, सबसे बड़ा बड़ा कौन सा है, और कौन सा जो डैम है वो कौन सा लेक का निर्माण कर रहा है, इस तरह के क्वेश्चंस, और फ्रेश वाटर लेक्स कौन से हैं, आर्टिफिशियल लेक्स कौन से हैं, तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं। अब जैसे अरल सी का एक क्वेश्चन आया था, जैसे अभी रिसेंट में अभी जो जून का एग्जाम है उसमें रेड सी का एग्जाम्पल आया, रेड सी के दो क्वेश्चन आए हैं, एक भी नहीं आया है, दो आए हैं। पता क्या क्वेश्चन आया है? ये पूछा गया है कि जो रेड सी के जो अंदर का टेम्परेचर होता है वो कितना है, एवरेज टेम्परेचर क्या है, जस्ट सी द क्वेश्चन. तो उसमें से 21 डिग्री के लगभग था, क्योंकि उसमें ये रीजन ये था, देखो डीप जो टेम्परेचर्स होते हैं वो बहुत कम होते हैं, लोअर टेम्परेचर्स होते हैं, पर रेड सी के अंदर जो टेम्परेचर है वो 21 ज्यादा है। ज्यादा क्यों है? क्योंकि वहां पर जो रेड सी के नीचे है वहां पर वॉल्केनिक एक्टिविटी ज्यादा रहती है। तो वॉल्केनिक एक्टिविटी जहां पर ज्यादा रहेगी तो आप सोचो वो जो ओशन फ्लोर होगा वो गर्म होगा, तो उस गर्मी की वजह से जो रेड सी का जो बॉटम पार्ट है ना वो थोड़ा as compare to other seas, other water bodies वो कम है, मतलब वो ज्यादा टेम्परेचर है as compare to others. एक क्वेश्चन तो ये आ गया था। दूसरा क्वेश्चन ये आ गया था कि, अ, सैलिनिटी के बारे में आ गया। तो रेड सी, उसमें पाँच सी पूछे थे, South China Sea, Red Sea, White Sea, या इस तरह से, मतलब मेरे को एग्जैक्ट दो ऑप्शन याद आ रहे हैं, Red Sea and South China Sea तो था वहाँ पर। तो ये उसको ये पूछा गया था कि आप डिसेंडिंग मतलब असेंडिंग ऑर्डर में इसको सैलिनिटी की असेंडिंग ऑर्डर में, अ, सीक्वेंस के अंदर कीजिए। तो सबसे ज़्यादा सैलिनिटी है वो उस उन चीज़ में से रेड सी के अंदर थी, तो वो आंसर था। वैसे जो मोस्ट सैलाइन है वो डेड सी है ना, डेड सी। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं चीज से रिलेटेड, ठीक है ना। गिव मी अ मोमेंट, फाइन। चलो, ये वहाँ की स्पीसीज पाई जाती हैं, common loon, yellow water lily, ये आपको वाटर लिली तो पता है ना, वाटर लिली जो, अ, वो प्लांट होता है। तो इस तरह के जो, अ, ये ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कि स्टेबल वाटर में, रिवर तो बहती रहती है, you know it's a flowing, तो वहाँ पर जो वेजिटेशन है वो रिवर के अंदर पॉसिबल नहीं है, पर जो लेक्स होता है वहाँ पर जो वाटर प्लांट्स होते हैं, या ऑब्वियसली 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 बिकॉज, uh, लेक्स जो है, सीज है, ये मैंने पढ़ा दिए हैं ओशनोग्राफी के अंदर, uh, इसके अंदर हैं ये सब चीज़ें। एक्चुअली ना देखो ज्योग्राफी तो इंटर, इंटर रिलेटेड है। भाई ज्योग्राफी तो सारी इंटर रिलेटेड है ना। अब आप देखो रेड सी का क्वेश्चन आया था तो उसमें ओशनोग्राफी भी आ गई, टेक्टोनिक प्लेट्स तो उसमें जियोमॉर्फोलॉजी भी आ गई, ठीक है। और अब ऐसे क्वेश्चन आ जाए कल को कि रेड सी की जो सैलिनिटी है अगर उसका इवोपरेशन ज़्यादा होगा, आप मेरे को बताओ रेड सी की सैलिनिटी ज़्यादा है, अगर वहाँ पर इवोपरेशन ज़्यादा होगा तो उसकी रेड सी की सैलिनिटी इंक्रीज होगी कि डिक्रीज होगी, बताओ। क्वेश्चन समझ में आ गया क्या? Can you ask again? Uh, I'm saying that Red Sea, we have, I, I told you about the Red Sea, that Red Sea is the, uh, like most saline. So if the question asks that if the vaporization is high in Red Sea, then salinity will increase or decrease?
हाँ, सैलिनिटी इंक्रीज होगी। Why? Do you know the reason? Can you tell me in the one word या एक स्टेटमेंट में बता सकते हो आप कि इंक्रीज क्यों होती है? वाई, वाई वेपराइजेशन, इवोपरेशन की वजह से, why evaporation leads to increase in salinity of the water body? You just explain. देखिए, see, there is a water body, it's already saline, and the water vapor, water evaporation is increasing. If the evaporation decreasing, it won't take salt along with it, right? Okay, salt लेके नहीं जाएगा ऊपर, तो वो क्या होगा, जो वो salt जो होगा वो जो previous water body है, जो नीचे पानी है, उसी के अंदर मिक्स हो जाएगा। तो it will lead to what? It will lead to more salinity. तो salinity will increase if the evaporation is high on a water body. Okay, this is the simple concept. Then comes the wetlands. Wetlands are areas where water covers the soil, such as marshes, swamps and bogs. ठीक है, wetlands are what? Wetlands are water covers the soil, जैसे कि marshes, swamps. आपको दिख रहा है ये? These are not the grasslands also, these are not the, uh, these are not lakes also, these are not rivers also. So this is a different type of ecosystem. Okay, wetlands are among the most productive ecosystems on the earth. That's why there are various convention. Ramsar Convention, have you heard about it? Ramsar, that's a convention to protect the wetland. And why the name is Ramsar? Because it, it is a city in Iran and it was signed there. It was signed in the city of, uh, Ramsar. That's why Ra-, the name is Ramsar Convention. तो ये याद रखना. And why it is most productive ecosystems? Because it provide a critical habitat for numerous species that act as natural water filters, serving as essential buffers against flooding and erosion. आप खुद देखिए, just see these wetlands, these helps in prevent the flooding because there are, ये दिख रहा है आपको छोटे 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 plants हैं वहां पर, छोटा छोटा एक, एक अपने आप में एक ecosystem है। तो wetlands are very important for the, uh, our ecosystem. And where are the wetlands found? Everglades in United States, Pantanal in South America, Sundarbans in Bang-, Bangladesh and India. So these are wetlands found in Various reasons. And what are the species found in wetlands? American alligator, red mangrove, great blue heron. Mangrove जो होते हैं ना अपने, अपने यहाँ पर बांग्लादेश में भी, बांग्लादेश और जो सुंदरवन डेल्टा है वहां पर भी मैंग्रोव, अ, जो ट्रीज हैं वो भी वेटलैंड ecosystem का एक, अ, पार्ट है। ओके, अब देखिए प्रॉब्लम क्या आ रही है। Fresh water ecosystems are under constant threat from human activities. Can you see the threat? Just, just see this, see the condition. पानी तो दिख ही नहीं रहा है। Such as pollution, habitat destruction and climate change. Can you imagine कि कोई फिश इसमें रह रही हो? भी कोई फिश इसमें रह सकती है क्या? नहीं रह सकती। हम लोग ही नहीं रह सकते, बीमार पड़ जाएंगे। इसका पानी तो पीना दूर की बात है। See the conditions. It is essential to protect and conserve valuable ecosystems to ensure survival of diverse species they support and vital resources they provide. So these are the, uh, because of our human activities, it is freshwater ecosystems. कौन-कौन से हैं freshwater ecosystems? Wetlands, lakes and rivers and streams. So these are the freshwater which are under constant threat. Do you know about the Ganga? It is the most polluted river. So these are freshwater ecosystems. ये देखिए एयर पोल्यूशन हो रहा है and this is the global warming. Warming की वजह से प्रॉब्लम्स हैं। तो, uh, <coughs> one second. <coughs> So tell me, uh, ये जो फ्रेश वाटर ecosystems हैं हम लोगों ने पढ़े हैं, तो do you want कि मैं आज ही मेराइन ecosystem कवर कर दूं या do you want कि आज के लिए इनफ है? जस्ट टेल मी, आप बता दो। <laughs> नो, एज एक्सपेक्टेड आंसर। अच्छा एक काम करते हैं, let me tell you some questions, ठीक है। देखो क्वेश्चंस कैसे आते हैं, देखिए ये वाले, हम्म, ओके। अच्छा इसका आंसर बता दो। अच्छा ये आंसर तो है आपके सामने। देखो बायोस्फीयर की स्टडी को क्या कहते हैं? What the study of biosphere is called biogeography. Okay, हाँ ठीक है, कल करवा देंगे, बट इस ये सेशन अफेक्टिव होना चाहिए। हम लोगों ने थ्योरी पढ़ी है, let's try to solve some questions. The study of biosphere is called biogeography, याद रह जाएगा।
What are biogeography is the study of geographical distribution of plants, animals and other forms of life. It is concerned not only with habitat patterns but also with factors responsible for variations in distribution. See, in one region why there are more plants, why there are less plants, in one region why there is more animals, in some region why the animals are dying. अब देखो example, the latest example is the cheetah we brought from Namibia. Do you remember it? Recently चीता लेके आए थे हम लोग नामीबिया से। 4 cheetahs are dead. 4 or 5. 4 cheetahs are already dead. Are you getting my point? It means it's not because of us, it's not because of hunting, it's because of that they are not able to adapt to Indian climate. That's why these cheetahs are dying. और हम लोग लेकर आए थे, इतना जोर शोर से लेके आए थे। Our prime minister also inaugurated, उन्होंने ही उसको वाइल्ड में छोड़ा था। Do you remember that? तो वो चार तो मर चुके हैं ऑलरेडी। तो ये सब why, why this is happening? क्योंकि वो अपने ही, uh, जो है बायो, जो उनका जो, uh, एक बायोम था, एक ecosystem था, उसमें थे, but now they are facing difficulties. So biosphere study is called this biogeography. Second question is, why the third came? Where is the second? Okay, it might be the second. The total assemblage of all plants and animal community of a particular region is called what? Biomes. We have already read the biomes, that biomes are large bodies जहां पर plants and animals community reside करती है। Same vegetation होगी। Do you remember the biome definition from the previous? Same vegetation in, मतलब same vegetation, same animals for the large part. So these total assemblage, this is called biome. Okay, B is the correct answer. And this, uh, this diagram shows the biomes in various regions. Let's try to understand our, uh, you know, which one? अपना इंडिया कहाँ है? This one our India, and ours is temperate, uh, deciduous forest types are our biomes. Okay, tropical rainforest equator के पास में होता है, we know it. See, this is equator, that's why the rainforest, can you, are you able to see that these are tropical rainforest? See, और हम लोग जब इक्वेटर से थोड़े ऊपर हैं तो उसकी वजह से हमारे, हमारे और जो ये साउथ ईस्ट के अंदर है वो सारे ट्रॉपिकल, अ, टेम्परेट डेसिडस फॉरेस्ट है। तो दी, this is the, uh, map you should know, जैसे आपको पता चले कि हाँ कैसे क्या था। पीडीएफ में इसको ज़रूर देखना, because mapping is very important for all of us. कल से एटलस लेके बैठना है, ओके। साथ में बायोम के definition, पांच तरह के बायोम्स होते हैं। This question can be asked in examination कि which of the following is not biome, and the, uh, इसमें से आपको तीन तो दे देंगे, aquatic, grassland, forest, desert and tundra. These are the five types of biomes. And the, uh, एक एमसीक्यू जो आएगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में, इन तीन के अलावा, इन पांचों के अलावा कुछ नया नाम दे देंगे एंड वो आपको करेक्ट करना है कि which of the following are not biomes and which of the following are biomes. तो this question भी आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन। तो ये दो क्वेश्चन तैयार हो गए। Next question is the transition zone between two ecosystem is known as ecotone. Transition between two ecosystem मतलब एक ecosystem से दूसरे ecosystem में जो ट्रांजिशन होता है, जो शिफ्टिंग होती है, that is called ecotone. Exactly होता क्या है ecotone? Ecotone is where two ecosystems overlap with each other. When the two ecosystems overlap with each other, just, just see this example. It may be narrow or wide, it may be local, the zone between a field or forest, and regional transition between forest and grassland ecosystem. मतलब देखो ये वाला, one second, bye. This is the forest ecosystem, this is the grassland. There are two ecosystem, forest अलग होता है और grassland अलग होता है। हम, हम लोगों ने पढ़ा है अलग अलग, these are the different different terrestrial ecosystems. But when these two ecosystems overlap, क्योंकि कोई एक transition boundary होगी ना, it's not like that forester here then cut and then the grassland starts. No, it starts from slowly slowly. So this transition boundary, this transition zone is called ecotone. ठीक है, तो याद रखना इसको। बायोम पता चल गया, इकोटोन पता चल गया, we will get to know about biotope and mimosa in later stage. चलो तो फिर ये कर लेते हैं, और एक क्वेश्चन और कर लो लास्ट। डीपीपीज भी मिलेंगे आपको, ये तो मैं ऐसे ही लेके आ गया, generally I provide DPPs in later, आपको इसके बाद में सेशन एंड होने के बाद में उसके डेली प्रैक्टिस पेपर मिलेंगे, तो आपको आज भी मिलेंगे। कल वाला जो लेक्चर था उसमें भी दिए हैं मैंने, दस क्वेश्चन दिए हैं, इसमें भी आपको मिलेंगे, तो आपको ज़रूर अटेम्प्ट करना है। तो आपको ये पता चल जाएगा कि हाँ मैंने जो पढ़ा है वो, आ, जो हम लोगों ने पढ़ा है वो दिमाग में है कि नहीं है। The retention power will increase and don't be discouraged if you don't know the answer.
Okay, because some questions can be asked from out of the box, like थोड़ी क्रिटिकल थिंकिंग, या फिर वो अभी क्वेश्चन हम लोगों ने कवर नहीं किया तो वहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकते हैं। तो don't be afraid of it. इसको कर लो कि below is the concept and it is the profounder. Ecosystem किसने दिया था, इकोलॉजी कॉन्सेप्ट किसने दिया, ecological niche and ecological pyramid. ऐसे क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो these are the questions asked in examination. Terms सीधी सीधी definition है, देखो ना, this question is a direct definition. If in somebody knows about the ecotone, about that biomes definition, इससे पीछे वाला भी यही था। These are the simple definition asked in the examination. ज्यादा डिटेल में नहीं, इतना डीप में नहीं पूछते हैं। They just ask the definition कि whether the person knows about the biomes or not, and to some extent they can ask about the types, ठीक है ना। ओके, चलो, तो इसका जो आंसर है वो है B, 4321, this is the answer. एक मिनट सर, हो गया एक तरह। हाँ, बी के अंदर है 4, मतलब जो इकोलॉजी जो टर्म है वो एजी टेंसले ने प्रोपाउंड की थी। ओके, बी के अंदर, सॉरी ए में 4 है, really sorry. Ecosystem term is by the Tansley, ये ना, the term ecosystem was provided by Tansley. Second is ecology, ecology term is Ernest. Ecological niche, this is by Charles Elton. उल्टा क्यों कर रहा हूं मैं आज, ये एक्चुअली कोड्स के नीचे आ रहा है इसलिए मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ। <laughs> Okay, J Grinnell and the ecological pyramid, it is Charles Elton. तो ये आपको रटने है ना, we have to mug up it, there is no any type of trick to, uh, uh, to remember this, we have to repeat it revision के थ्रू, बार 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 रिवीजन के थ्रू आपको ये याद करने ही पड़ेंगे इनके नाम, इनके जो नेम्स होते हैं, ठीक है। चलो, term ecology was proposed by Ernst Haeckel, ecological niche was coined by J Grinnell, concept of ecological niche was provided by Charles Elton. Charles Elton propose the concept of ecological pyramids. इन्होंने इकोलॉजिकल नीश भी दिया और इकोलॉजिकल पिरामिड्स भी इनके द्वारा दिया गया। Odum is the father, father of modern ecology, याद रह जाएगा। This, these are all are questions, ऐसे मानो ये सारे के सारे क्वेश्चन बन रहे हैं आपके।
Clements propose the theory of plant succession. Direct question पूछे जाते हैं, तो दीज ये जो है ना, इसको तो आप आज ही याद कर लो, लिख लिख के याद कर लो कि कैसे कैसे कर, ठीक है, ओके। तो I hope you like the session and, uh, और हम लोगों ने लाइक जैसे सिक्स क्वेश्चन ये हो गए, हम्म, एक तरह से पंद्रह से बीस क्वेश्चन कर चुके हैं हम लोग। तो इस तरह से हम लोग क्या कि अप्रोच रखेंगे जिससे कि साथ साथ में चलते रहें अपने, और इसको कल रिज्यूम करेंगे हम लोग, ठीक है ना। कुछ भी क्वेश्चन हो, I have questions, yes please ask me the questions, what are the questions. आप हाँ बताइए बताइए, yes you can unmute, tell me.
Good afternoon, sir.
Good afternoon, one second, let me unmute myself. हाँ अब बोलिए।
Sir, uh, I'm from West Bengal.
Okay
आपसे question ऐसा है कि
जी जी मैम, एक बार रिपीट, थोड़ा सा तेज बोलिए please.
Can't hear?
I can I can hear you but I can hear you but थोड़ा सा तेज बोलिए।
Can't hear? जोर से बोलना। ओके ओके अच्छा। एक्चुअली नेट एंड सेट में जो क्वेश्चन आता है तो उसमें तो ऑल स्ट्रीम से आते हैं ना, ज्योग्राफी का जो ब्रांचेस है सबसे क्वेश्चन आता है। तो ऐसा कुछ है कि अ, जैसे पिछले बहुत साल से पिछले पोर्शन से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है, ऐसा सजेस्ट करके कुछ पढ़ना है या सब कवर करना है, मुझे ये थोड़ा जानना है। टाइम इम्पोर्टेंट है कौन सी टॉपिक में भी।
आप खुद आप खुद को म्यूट कर लो एक बार। या देखिए अ, अभी नाइनटीन्थ जून का एग्ज़ाम हुआ था अभी, ठीक है, अभी नाइनटीन्थ जून को टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को एग्ज़ाम हुआ था, तो इसको हमने एक्सप्लेन किया है मैंने। आप यूट्यूब पर जाना, UGC NET geography channel या UGC NET, तो वहाँ पर आप जब जाओगे तो आपको मैंने हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चंस जो हैं वो देख, आ, उसको किए हैं। तो आप जब उसमें लास्ट में कंक्लूजन यही निकला कि अपनी जो UGC NET के अंदर सेट के अंदर दस यूनिट होती हैं, नॉर्मली टेन यूनिट्स होती हैं, climatology, oceanography and geomorphology, geography of environment, geography of India, geographical techniques, geographical thoughts, regional population settlement geography. तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस को टच किया है वहाँ पर एग्जामी, एग्जामिनर, एग्जामिनर ने, ठीक है।
तो हम लोग कोई एक किसी भी एक यूनिट की तरफ बायस नहीं हो सकते। और अगर आपको ज़्यादा पता करना है तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होंगे आपके पास, तो उनको आप रिवाइज करो, उनको 10 साल की क्वेश्चन पेपर देखो, तो जो भी ज़्यादा यूनिट वेटेज रख रही है, नॉर्मली पता क्या है, नॉर्मली UGC NET और ये जो सेट की एग्जामिनेशन होती है या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर की जो एग्जामिनेशन होती है ना, उसके अंदर ज्योग्राफी तो थॉट्स वाले क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। जैसे ये वाला जो क्वेश्चन था ना, ये वाला, एक मिनट, ये वाला क्वेश्चन, अब ये बहुत कितने बोरिंग क्वेश्चन हैं, like who ask about these, who coined the term, who, who wrote which book, authors का नाम आ गया, बुक्स का नाम आ गया, तो but these are the questions asked in the examination, such type of questions from the geography. आप 2023 का जो पेपर देखोगे तो आपको पता चलेगा कि 8 questions like match the following था, मैच द फॉलोइंग थे वो, but 8 to 9 authors and their theories are asked in the examination. 8 to 9, this is a big number. It can, uh, just इससे आपका JRF और UGC NET के बीच में जो गैप है वो कवर हो सकता है। तो हम लोग, uh, जो है किसी एक यूनिट को नहीं कर सकते हैं। हाँ, फिजिकल ज्योग्राफी होती है वो ऑलवेज डोमिनेंट रहती है, बट ये UGC NET वाला जो सेक्शन है ना, ये अपने कन्वेंशनल जो पेपर होते हैं उनसे थोड़ा अप्रोच अलग होता है उनका। जो कन्वेंशनल एग्जाम्स होते हैं यूपीएससी, पीसीएस, इनसे अप्रोच थोड़ा अलग होता है यूजीसी का। दे रिलाई मोर ऑन, क्योंकि हम लोग क्या है एक रिसर्च स्कॉलर बनने वाले हैं, they expect us to behave like a research scholar, कि हम लोग कल को ये बड़े लोग प्रोफेसर बनेंगे, they will write the books, they should know the concept. तो the their main focus is on the conceptual clarity. That's why these authors, these research, इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको करना तो सारा ही पड़ेगा, and I would recommend you to do it all, because ma'am this is a simple thing that if you are just suppose that you are qualifying December examination and immediately you get hired by some institutions, then what you will teach there? Because वहाँ तो सब कुछ पढ़ाना पड़ेगा. Okay, so, uh, think like a professor right now, that you are a professor right now and you need to cover in syllabus in such a way that immediately after cracking the examination, if you are getting hired by the any institutions and if you are going to a interview, then uh, then आप वहाँ पर फंबल ना करें कि नहीं ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं था, it, it was very hard for me, so I didn't read it. We don't have such type of, हम, हम लोग वो एक्सक्यूज नहीं बना सकते because we are to, we are going to be a, uh, like future professors. Okay ma'am, तो अप्रोच वैसे रखनी है, think like a professor right now.
Because uh, let me share you with my uh, my story what I did, क्योंकि I used to prepare for UPSC, तो uh, along with the UPSC I gave the NET examination also. ठीक है, मैंने NET examination भी दे दिया। I was having geography optional as my UPSC subject. Uh, unfortunately, I couldn't crack the examination. So, uh, but it's okay. That was very helpful for me. तो उसकी वजह से क्या हुआ, हम लोग जब geography ऑप्शनल पढ़ते थे तो उस geography ऑप्शनल पढ़ने के कारण हमारा इसका भी तैयारी हो गई। We, uh, we got automatically, automatically trained for the geography, uh, this NET also. But, uh, in UPSC, geographical thoughts are not asked. In UPSC, geographical techniques are not asked. इस तरह से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, मैपिंग के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, थॉट्स के क्वेश्चन बहुत कम आते हैं उसके अंदर। तो क्या हुआ, वो चीज़ मेरी रह गई, I couldn't do it and immediately I got hired by some institution. और उसमें प्रॉब्लम ये है कि they just ask me directly, they ask me about the cartography, they ask me about the mapping कि सर मैप कैसे बनाते हैं। I, I was like I don't know how to do it. तो, uh, उस टाइम पे वो जो मेरी जैसी सिचुएशन थी वो आपकी नहीं होनी चाहिए। It's been like 2 to 3 years now, तो I won't lecture you much, you are already a masters. आप, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है? तो we will, I will see you tomorrow at 11 A M, okay? And this, this is the way session will be. We will take concepts plus answers, और इसके डीपीपी ज़रूर, डीपीपी ज़रूर आप उसको अटेम्प्ट करना, ओके? मिल जाएगा शाम तक आपको। एंड वी विल बी, uh, कल हम लोग और बातें करेंगे, ओके मैम? चलिए। बाय।